World cup 2023 में गुरुवार को टूर्नामेंट का 25वां मुकाबला डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला गया। मुकाबला श्रीलंका और इंग्लैंड में था, जो कि अभी तक वर्ल्ड कप में कुछ खास लय में नजर नहीं आई थी। ऐसे में माना जा रहा था कि चिन्नास्वामी के छोटे स्टेडियम में ये दोनों टीमें तहलका मचाएंगी। मैच की शुरुआत इंग्लैंड के टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने के साथ हुई, लेकिन टीम ने सभी को निराश किया। टीम चौंतीसवें ओवर में मात्र एक सौ छप्पन के स्कोर पर सिमट गई। जवाब में श्रीलंका ने एक सौ सत्तावन रनों का टारगेट सिर्फ 26वें ओवर में दो विकेट के नुकसान पर हासिल कर लिया। श्रीलंका की वर्ल्ड कप में ये लगातार दूसरी जीत है, जबकि इंग्लैंड की लगातार तीसरी हार है। इंग्लैंड को इससे पहले अफगानिस्तान ने उनहत्तर रनों से हराया था, जबकि साउथ अफ्रीका ने दो सौ उनतीस रनों से करारी शिकस्त पहुंचाई थी। अब श्रीलंका ने भी 8 विकेट से हराकर इंग्लैंड की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। दरअसल मौजूदा टूर्नामेंट में इंग्लैंड अब तक 5 में से 4 मैच हार चुका है। टूर्नामेंट के ओपनिंग मैच में टीम को न्यूजीलैंड के खिलाफ 9 विकेट से हार मिली थी। बांग्लादेश को टीम ने एक सौ सैंतीस रनों से हराया था, जो कि इस टूर्नामेंट में इंग्लैंड की इकलौती जीत है। हालांकि अब सेमीफाइनल के लिए इंग्लैंड की राह काफी मुश्किल हो चुकी है। इंग्लैंड को अगर अब सेमीफाइनल का टिकट कटाना है तो अपने बचे हुए चारों मुकाबले जीतने होंगे। वैसे अगर समीकरण पर नजर डाली जाए तो इंग्लैंड की टीम ऑलमोस्ट सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है। टीम फिलहाल 2 अंकों के साथ Points Table में 9वें पायदान पर है। ये वाकई में हैरानी वाली बात है कि जिस टीम ने पिछले साल वर्ल्ड कप जीता था, दुनिया को अपने नाम किया था, वही टीम अब टॉप 4 की रेस से बाहर होने की कगार पर खड़ी हुई है। टीम फिलहाल 9वें स्थान पर है और अगर अब टीम को अंतिम 4 का टिकट कटाना है तो अपने बचे हुए चारों मुकाबले जीतने होंगे। इंग्लैंड को न सिर्फ अपने मैच जीतने होंगे बल्कि बड़े अंतर से जीत हासिल करनी होगी ताकि टीम के नेट रन रेट में भी सुधार आए। इंग्लैंड का नेट रन रेट फिलहाल माइनस वन पॉइंट सिक्स थ्री है। अगर इंग्लैंड के बचे हुए मैचों की बात की जाए तो टीम का सामना 29 अक्टूबर को टीम इंडिया से होगा। ये मुकाबला लखनऊ के एकाना क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। भारतीय टीम फिलहाल Points Table में नंबर 1 पर चल रही है। इसके बाद इंग्लैंड का सामना ऑस्ट्रेलिया से होगा। यह मुकाबला 4 नवंबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। इसके बाद इंग्लैंड 8 नवंबर को नीदरलैंड से दो-दो हाथ करेगी, जो मैच पुणे में होगा। वहीं इंग्लैंड को अपना आखिरी लीग मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ कोलकाता के ईडन गार्डन्स पर खेलना है। इंग्लैंड की टीम और फैंस अब यही दुआ करेंगे कि टीम अपने चारों के चारों मैच जीते। साथ ही इंग्लैंड के फैंस को अब ये दुआ भी करनी होगी कि अन्य टीम जैसे कि पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका और अफगानिस्तान ये भी अपने मैच हारें। यानी कि अब सिर्फ इंग्लैंड को उनकी जीत से काम नहीं चलेगा, अब टीम को दूसरों की हार की दुआ भी करनी होगी।
वहीं अगर श्रीलंका की बात की जाए तो श्रीलंका इस जीत के साथ Points Table में छठे से पांचवें स्थान पर आ गया है। श्रीलंका के पास फिलहाल चार अंक हैं और टीम ने पांच में से दो मैच जीत लिए हैं। पिछले मैच में टीम ने नीदरलैंड को भी पांच विकेट से हराया था। श्रीलंका ने वर्ल्ड कप में जोरदार वापसी की है। हालांकि पाकिस्तान अब पांचवें से छठे स्थान पर पहुंच गया है। वैसे अगर टॉप फोर टीमों की बात की जाए तो टीम इंडिया फिलहाल दस अंकों के साथ नंबर वन पर है, जबकि साउथ अफ्रीका फिलहाल आठ अंकों के साथ नंबर टू पर बनी हुई है। तीसरे पर पिछले दो बार की रनर अप न्यूजीलैंड है, जिनके आठ अंक हैं। वहीं चौथे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया टीम है, जिनके छह अंक हैं। नीदरलैंड सबसे आखिरी में है Points Table में दसवें पायदान पर, जो पांच में से सिर्फ एक ही मुकाबला जीत पाई है। अब ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है, कौन सी वो टॉप चार टीमें होंगी जो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी? चार टीमों का नाम कमेंट कर आप बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।